प्यारे बच्चों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम आपकी कक्षा 10 की राजनीतिक विज्ञान की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो के छठे पाठ राजनीतिक दल पर चर्चा कर रहे हैं। पिछले दो अंकों में हमने राजनीतिक दल के अर्थ, राजनीतिक दल के घटक, राजनीतिक दलों के कार्य, राजनीतिक दलों की आवश्यकता, विभिन्न देशों में दलीय व्यवस्था, राजनीति की नैतिक ताकत, राजनीतिक दलों में जन भागीदारी, राष्ट्रीय और प्रांतीय दलों में अंतर और भारत के आठ राष्ट्रीय दलों और अनेक प्रांतीय दलों के बारे में बात की थी। अब हम इससे आगे के बिंदुओं की चर्चा करें। आज हम बात करेंगे राजनीतिक दलों के समक्ष उपस्थित चुनौतियों की। जैसा कि आप जानते ही हैं कि राजनीतिक दल ही लोकतंत्र का सबसे अधिक प्रकट रूप है, इसलिए यह स्वाभाविक ही है कि लोकतंत्र के कामकाज की गड़बड़ियों के लिए लोग राजनीतिक दलों को ही दोषी ठहराएँ। पूरी दुनिया में लोग इस बात से नाराज रहते हैं कि राजनीतिक दल अपना काम ठीक ढंग से नहीं करते। भारतीय लोकतंत्र के साथ भी यही बात लागू होती है। आम जनता की नाराजगी और आलोचना राजनीतिक दलों के कामकाज के चार पहलुओं पर केंद्रित रही है। लोकतंत्र का प्रभावी उपकरण बने रहने के लिए राजनीतिक दलों को इन चुनौतियों का सामना करना चाहिए और इन पर जीत हासिल करनी चाहिए। तो बच्चों, राजनीतिक दलों के समक्ष पहली चुनौती है पार्टी के भीतर आंतरिक लोकतंत्र का ना होना। लगभग सभी लोकतांत्रिक देशों में यह प्रवृत्ति दिखाई देती है कि राजनीतिक दल की सारी ताकत एक या कुछ एक नेताओं के हाथों में ही सिमट जाती है। पार्टियों के पास ना सदस्यों की खुली सूची होती है, ना नियमित रूप से सांगठनिक बैठकें होती हैं। इनके आंतरिक चुनाव भी नहीं होते। कार्यकर्ताओं से वे सूचनाओं का आदान प्रदान भी नहीं करते। सामान्य कार्यकर्ता अनजान ही रहता है कि पार्टी के अंदर क्या चल रहा है। उसके पास ना तो नेताओं से जुड़कर फैसलों को प्रभावित करने की ताकत होती है और ना ही कोई माध्यम। परिणाम स्वरूप पार्टी के नाम पर सारे फैसले लेने का अधिकार उस पार्टी के नेता अपने हाथ में रखते हैं। चूंकि कुछ एक नेताओं के पास ही असली ताकत होती है, इसलिए जो उनसे असहमत होते हैं उनका पार्टी में टिके रहना मुश्किल हो जाता है। पार्टी के सिद्धांतों और नीतियों से निष्ठा की जगह नेता से निष्ठा ही अधिक महत्वपूर्ण हो जाती है। इस कारण से पार्टी लोकतंत्र की वाहक होने के स्थान पर तानाशाही की प्रतीक बन जाती है।
बच्चों, राजनीतिक दलों के समक्ष उपस्थित दूसरी चुनौती पहली चुनौती से ही जुड़ी है और वह है वंशवाद की चुनौती। चूँकि अधिकांश दल अपना कामकाज पारदर्शी तरीके से नहीं करते, इसलिए सामान्य कार्यकर्ता के नेता बनने और ऊपर जाने के अवसर कम ही होते हैं। जो लोग दल में प्रभावशाली स्थिति में होते हैं, वे अनुचित लाभ लेते हुए अपने नज़दीक के लोगों और यहाँ तक कि अपने ही परिवार के लोगों को आगे बढ़ाते हैं। अनेक दलों जैसे कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, शिवसेना, अकाली दल, राष्ट्रीय लोकदल, इंडियन नेशनल लोकदल, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल, तेलुगु देशम, जनता दल सेकुलर, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, तेलंगाना राष्ट्रीय समिति आदि में शीर्ष पद पर सदैव एक ही परिवार के लोग रहते हैं। यह दल के अन्य सदस्यों के साथ अन्याय है। यह बात लोकतंत्र के लिए भी अच्छी नहीं है, क्योंकि इससे अनुभवहीन और बिना जनाधार वाले लोग ताकत वाले पदों पर पहुँच जाते हैं। यह प्रवृत्ति कुछ प्राचीन लोकतांत्रिक देशों सहित कमोबेश पूरी दुनिया में देखी जा सकती है। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टियों में वंशवाद की प्रवृत्ति दिखाई नहीं देती है और इन पार्टियों में योग्यता और अनुभव के आधार पर ही आगे बढ़ने के मौके मिलते हैं, किसी बड़े नेता के बेटे या पत्नी होने के आधार पर नहीं। यह एक सुखद बात है। राजनीतिक दलों के समक्ष बच्चों तीसरी चुनौती है दलों में खासकर चुनाव के समय पैसा और अपराधी तत्वों की बढ़ती घुसपैठ की। चूँकि पार्टियों की सारी चिंता चुनाव जीतने की होती है, अतः इसके लिए वे कोई भी ठीक या गलत साधन अपनाती हैं। सभी पार्टियाँ ऐसे व्यक्ति को उम्मीदवार बनाती हैं जिनके पास तीनों प्रकार का बल यानी बाहुबल, धन बल और जन बल हो। किसी पार्टी को अधिक धन देने वाली कंपनियाँ और अमीर लोग उस पार्टी की नीतियों और फैसलों को प्रभावित करते हैं। आपने आमतौर पर सुना होगा कि पार्टियाँ एक दूसरे पर आरोप लगाती हैं कि वे बड़े उद्योगपतियों के इशारों पर चल रही हैं और इन पार्टियों की सरकारें इन उद्योगपतियों को अनुचित लाभ पहुँचा रही हैं। कई बार पार्टियाँ चुनाव जीत सकने वाले अपराधियों का भी समर्थन करती हैं या उनसे मदद लेती हैं। सबसे चिंताजनक बात यह है कि कुछ पार्टियों के शीर्ष नेता भ्रष्टाचार, हत्या, बलात्कार जैसे गंभीर अपराधों में न्यायालय द्वारा दोषसिद्ध किए जा चुके हैं और जेल में बंद हैं, लेकिन वे जेल से ही अपनी पार्टियाँ चला रहे हैं और जेल में सजा काटते हुए ही यह निर्णय करते हैं कि उनकी पार्टी की ओर से चुनावों में कौन उम्मीदवार होगा।
दुनिया भर में लोकतंत्र के समर्थक लोकतांत्रिक राजनीति में अमीर लोगों और बड़ी कंपनियों तथा अपराधियों की बढ़ती भूमिका को लेकर काफ़ी चिंतित हैं। बच्चों, राजनीतिक दलों के समक्ष चौथी चुनौती पार्टियों के बीच विकल्पहीनता की स्थिति भी है। सार्थक विकल्प का मतलब होता है कि विभिन्न पार्टियों की नीतियों और कार्यक्रमों में महत्वपूर्ण अंतर हो। वर्तमान के वर्षों में दलों के बीच वैचारिक अंतर कम ही होता गया है और यह प्रवृत्ति दुनिया भर में दिखती है। जैसे ब्रिटेन की लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी के बीच अब बड़ा कम अंतर ही रह गया है। दोनों दल बुनियादी मसलों पर सहमत हैं और उनके बीच अंतर बस इन ब्यौरों का ही रह गया है कि नीतियाँ कैसे बनाई जाएँ और उन्हें कैसे लागू किया जाए। भारत में भी भाजपा और कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टियों के बीच आर्थिक मुद्दों पर बड़ा कम अंतर रह गया है। जो लोग इससे अलग नीतियाँ चाहते हैं, उनके लिए कोई विकल्प उपलब्ध नहीं है। इसी चुनौती का एक और पहलू है बच्चों, कई बार लोगों के पास एकदम नया नेता चुनने का विकल्प भी नहीं होता है, क्योंकि वही थोड़े से नेता हर दल में आते जाते रहते हैं। राजनीतिक दलों के समक्ष बच्चों एक और चुनौती है और वह है पंथ, जाति, भाषा, क्षेत्र के आधार पर की जाने वाली विभाजनकारी राजनीति से बचने की। आमतौर पर विपक्षी दल सरकार की नीतियों और कार्यों का रचनात्मक विरोध करने के स्थान पर उन्हें लेकर विध्वंसात्मक राजनीति करने लगते हैं, जिससे सामाजिक और राष्ट्रीय एकता को भयंकर क्षति पहुँचती है। झूठे मुद्दों और सरकार की नीतियों और कानूनों की गलत व्याख्या करके राजनीतिक दल आमतौर पर सत्ता को हथियाने में सफल भी हो जाते हैं, लेकिन इस प्रक्रिया में देश और समाज को भयंकर हानि पहुँचा देते हैं। विभिन्न राजनीतिक दलों द्वारा नागरिकता संशोधन कानून पर फैलाई गई झूठी बातों के कारण देश के अनेक भागों में दंगे भड़क गए थे और जनता के विभिन्न वर्गों के बीच वैमनस्य उत्पन्न हो गया था। इसी प्रकार अपने राजनीतिक स्वार्थों के लिए राजनीतिक दल प्राय किसी कानून व्यवस्था के मामले को जातीय या सांप्रदायिक रंग दे देते हैं, जिससे देश की एकता और अखंडता और सांप्रदायिक सौहार्द तथा सामाजिक एकता को भयंकर चोट पहुँचती है।
बच्चों, अब हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि राजनीतिक दलों को कैसे सुधारा जाए। राजनीतिक दलों में सुधार लाने के लिए यह आवश्यक है कि जिन चुनौतियों का हमने अभी वर्णन किया था, उन चुनौतियों से कैसे निपटा जाए। आप और अन्य जागरूक नागरिक यह पूछ सकते हैं कि क्या राजनीतिक दल सुधरने को तैयार हैं? अगर वे सुधरने को तैयार ही नहीं हैं तो क्या उन्हें सुधरने के लिए मजबूर किया जा सकता है? दुनिया भर के नागरिक इन सवालों को लेकर परेशान हैं। ये ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब आसान नहीं है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में अंतिम फैसला राजनेता ही करते हैं, जो विभिन्न राजनीतिक दलों का प्रतिनिधित्व करते हैं। लोग उन्हें बदल सकते हैं, पर उनकी जगह फिर नए नेता ही लेते हैं। अगर वे सभी सुधरना नहीं चाहते तो कोई उनको सुधारने के लिए कैसे मजबूर कर सकता है? तो प्यारे बच्चों, ऐसा नहीं है कि राजनीतिक दलों को सुधारा ही नहीं जा सकता। संसद, न्यायपालिका और चुनाव आयोग ने राजनीतिक दलों के कामकाज में सुधार लाने के लिए अनेक प्रयास किए हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं संसद द्वारा राजनीतिक दलों और नेताओं के कामकाज में सुधार लाने के लिए किए गए प्रयासों की। विधायकों और सांसदों को दल बदल करने से रोकने के लिए संविधान में संसद द्वारा संशोधन किया गया था। सर्वोच्च न्यायालय ने पैसे और अपराधियों का प्रभाव कम करने के लिए एक आदेश जारी किया है। इस आदेश के द्वारा चुनाव लड़ने वाले हर उम्मीदवार को अपनी संपत्ति का और अपने विरुद्ध चल रहे आपराधिक मामलों का ब्यौरा एक शपथ पत्र के माध्यम से देना अनिवार्य कर दिया गया है। इस नई व्यवस्था से लोगों को अपने उम्मीदवारों के बारे में बहुत सी पक्की सूचनाएँ उपलब्ध होने लगी हैं, पर उम्मीदवार द्वारा दी गई सूचनाएँ सही हैं या नहीं, यह जाँच करने की अभी कोई व्यवस्था नहीं है। अभी तक हम यह बात भरोसे से नहीं कह सकते कि इस व्यवस्था के बन जाने के बाद से राजनीति पर अमीरों और अपराधियों का प्रभाव घटा है या नहीं। बच्चों, अब हम चुनाव आयोग द्वारा राजनीतिक दलों के सुधार के लिए किए गए प्रयासों पर चर्चा करते हैं। चुनाव आयोग ने एक आदेश के द्वारा सभी दलों के लिए सांगठनिक चुनाव कराना और आयकर का रिटर्न भरना जरूरी बना दिया है। दलों ने ऐसा करना शुरू भी कर दिया है, परंतु यह केवल कागजी कार्यवाही पूरी करने के लिए ही होता है। यह बात अभी नहीं कही जा सकती कि इससे राजनीतिक दलों में अंदरूनी लोकतंत्र मजबूत हुआ है।
तो बच्चों, अब हम बात करते हैं उन विभिन्न सुझावों की जो अलग-अलग बुद्धिजीवियों, विचारकों और आंदोलनकारियों ने राजनीतिक दलों के कामकाज में सुधार के लिए दिए हैं। इनमें से पहला सुझाव यह है कि राजनीतिक दलों के आंतरिक कामकाज को व्यवस्थित करने के लिए कानून बनाया जाना चाहिए। सभी दल अपने सदस्यों की सूची रखें, अपने संविधान का पालन करें, पार्टी में विवाद की स्थिति में एक स्वतंत्र प्राधिकारी को पंच बनाएँ और अपने दल में सबसे बड़े पदों के लिए खुला चुनाव कराएँ। यह व्यवस्था अनिवार्य की जानी चाहिए। राजनीतिक दलों में सुधार के लिए दूसरा सुझाव है कि राजनीतिक दल महिलाओं को एक विशेष न्यूनतम अनुपात में, यानी करीब एक तिहाई टिकटें जरूर दें। इसी प्रकार दल के प्रमुख पदों पर भी स्त्रियों के लिए आरक्षण होना चाहिए। राजनीतिक दलों के कामकाज में सुधार के लिए तीसरा सुझाव यह है कि चुनाव का खर्चा सरकार उठाए। सरकार दलों को चुनाव लड़ने के लिए धन दे। यह सहायता पेट्रोल, पोस्टर के लिए कागज, दूरदर्शन और आकाशवाणी पर प्रचार के लिए निशुल्क समय देने आदि के रूप में हो सकती है। यह भी किया जा सकता है कि राजनीतिक दलों को पिछले चुनावों में मिले मत प्रतिशत के अनुपात में नगद राशि दी जाए। यह सब राजनीतिक दलों में सुधार के लिए सुझाए गए कानूनी उपाय हैं। राजनीतिक दलों ने अभी तक इन्हें नहीं माना है। यदि वे इन्हें मान लेते हैं तो हो सकता है कि उनके कामकाज में कुछ सुधार हो जाए। लेकिन हर राजनीतिक समस्या के लिए केवल कानूनी समाधान की बातें करते हुए हमें सावधान भी रहना चाहिए। दलों को जरूरत से अधिक नियमों में बांधना हानिकारक भी हो सकता है। इससे सभी दल कानून का उल्लंघन करने का तरीका तलाशने लगेंगे। इसके अतिरिक्त राजनीतिक दल स्वयं भी ऐसा पारित करने पर सहमत नहीं होंगे। इसके अतिरिक्त राजनीतिक दल स्वयं भी ऐसा कानून पारित करने पर सहमत नहीं होंगे जिसे वे पसंद नहीं करते। बच्चों, अब हम कानूनी समाधानों के अतिरिक्त ऐसे दो और तरीकों की बात करते हैं जो राजनीतिक दलों में सुधार ला सकते हैं। ऐसा पहला तरीका है राजनीतिक दलों पर लोगों द्वारा दबाव बनाने का। यह काम चिट्ठियाँ लिखने, प्रचार करने और आंदोलनों के द्वारा किया जा सकता है। आम नागरिक, दबाव समूह, आंदोलन और मीडिया के माध्यम से यह काम किया जा सकता है।
अगर दलों को लगे कि सुधार ना करने से उनका जनाधार गिरने लगेगा या उनकी छवि खराब होगी तो इसे लेकर वो गंभीर होने लगेंगे। सुधार का दूसरा तरीका है सुधार की इच्छा रखने वालों का स्वयं राजनीतिक दलों में शामिल होना। लोकतंत्र की गुणवत्ता लोकतंत्र में लोगों की भागीदारी से तय होती है। अगर आम नागरिक स्वयं राजनीति में हिस्सा ना लें और बाहर से ही बातें करते रहें तो सुधार मुश्किल है। खराब राजनीति का समाधान है ज़्यादा से ज़्यादा राजनीति और बेहतर राजनीति। तो बच्चों, अब हम आते हैं आपके पसंदीदा भाग प्रश्नोत्तरी पर। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, राजनीतिक दलों के समक्ष इनमें से कौन सी चुनौती नहीं है? आपके विकल्प हैं क, वंशवाद की चुनौती, ख, पार्टी के भीतर आंतरिक लोकतंत्र का ना होना, ग, पर्याप्त धन उपलब्ध ना होना और घ, पार्टियों के बीच विकल्पहीनता की स्थिति होना। तो बच्चों बताइए क्या है सही उत्तर? जी हाँ, ठीक पहचाना आपने, सही उत्तर है ग, यानी पर्याप्त धन उपलब्ध ना होना। तो चलिए अब आते हैं अगले प्रश्न पर। तो ये कथन और कारण के रूप में है। कथन जिसे ए से व्यक्त करेंगे वह कहता है, वंशवाद राजनीतिक पार्टियों के समक्ष उपस्थित एक बड़ी चुनौती है। और इसका कारण आर क्या कहता है? स्थापित नेता अपने बच्चों को ही आगे बढ़ाते हैं और पार्टी के साधारण कार्यकर्ताओं को ऊपर आने का अवसर नहीं मिल पाता। तो अब आपके विकल्प हैं, आपको इनमें से एक का चुनाव करना है। क, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। ख, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। ग, ए तथा आर दोनों ही गलत हैं और घ, ए सही है किंतु आर गलत है। तो बच्चों बताइए क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, ठीक कहा आपने, इसका सही उत्तर है क। तो आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। राजनीतिक दल चुनावों में अपराधियों को अपना उम्मीदवार बनाते हैं क्योंकि क, उनके पास बाहुबल और धनबल होने के कारण उनके चुनाव जीतने की संभावना अधिक होती है। ख, भारत के संविधान में दिए गए समानता के मूलाधिकार के कारण दल अपराधियों और गैर अपराधियों के बीच भेदभाव नहीं कर सकते।
ग, दलों को यह आशा होती है कि चुनाव लड़ने से अपराधी सुधर जाएँगे। और घ, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बच्चों बताइए क्या होगा इसका सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका उत्तर है क, यानी अपराधियों के पास बाहुबल और धन बल होने के कारण उनके चुनाव जीतने की संभावना अधिक होती है। तो अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। इसका कथन ए कहता है, राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र मजबूत हुआ है। और कारण आर कहता है, चुनाव आयोग ने एक आदेश द्वारा सभी राजनीतिक दलों के लिए सांगठनिक चुनाव कराना और आयकर रिटर्न भरना जरूरी बना दिया है। और आपके विकल्प हैं क, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या करता है, ख, ए गलत है जबकि आर सही है, ग, ए तथा आर दोनों ही गलत हैं और घ, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। तो बच्चों बताइए क्या है सही उत्तर? जी हाँ, ठीक कहा आपने, सही उत्तर है ख। तो बच्चों अब आते हैं अगले प्रश्न पर। दल बदल विरोधी कानून बनाया गया था। अब आपके विकल्प हैं क, आया राम गया राम की संस्कृति को समाप्त करने के लिए, ख, भ्रष्टाचार को रोकने के लिए, ग, वंशवाद की चुनौती का सामना करने के लिए और घ, राजनीति के अपराधीकरण को रोकने के लिए। तो बच्चों बताइए क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, आपने सही पहचाना, इसका सही उत्तर है क। तो बच्चों इसके साथ ही हम आपकी कक्षा 10 की राजनीति विज्ञान की पुस्तक के छठे पाठ पर अपनी चर्चा समाप्त करते हैं। आशा है आपको यह पूरा पाठ अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। आपको अवश्य ही यह चर्चा उपयोगी और ज्ञानवर्धक लगी होगी। अगले अंक में आपसे पुनः भेंट होगी। तब तक के लिए नमस्कार।